नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं chitra bharti kathamala की एक और मज़ेदार comics, ROOHON KI GHATI PART 2। privatedetectivekapil, ROOHON KI GHATI PART 2। पिछले अंक में हमने देखा कि किस प्रकार भारतीय पुरातत्व टीम के चार सदस्य मिस्र से एक ममी लाए और किस प्रकार से उनमें से तीन सदस्यों की दर्दनाक मौत हुई। अब आगे फिर से सोच लीजिए डॉक्टर मित्रा, क्योंकि अगर यह सब सच है तो तूतन रे होरा की रूह का अगला निशाना आप ही होंगे। मैंने सब सोच लिया है, अब मुझे सिर्फ आपकी हाँ का इंतजार है। जब आप लोग इतनी हिम्मत से काम ले रहे हैं तो मुझसे भी ना कहते नहीं बनेगा। Thank you Kapil, अब मैं अपने स्वर्गीय भाई का अधूरा छोड़ा काम पूरा करके ही दम लूंगा। और दो दिन बाद मिस्र की राजधानी काहिरा के एयरपोर्ट पर। यहाँ से हमें ऊँटों पर जाना पड़ेगा। खुश आमदीद साहब। अहमद, तुम? हाँ साहब, इस बार भी हम ही आपको पिरामिड तक लेकर चलेगा। इस बार तुमको डर नहीं लगेगा अहमद। डर तो मेरा साहब उसी वक्त खत्म हो गया था जब मैंने अखबार में सिंह और सिन्हा साहब की दर्दनाक मौत की खबर पढ़ी थी। अब तो मुझे भी उस रूह से बदला लेना है। हमारे कैंप अब तक लगे हैं। वह क्या दिख रहा है अहमद? यह स्फिंक्स है साहब। इसके बारे में तो मैंने बहुत सुना है। सुना होगा साहब, जरूर सुना होगा। इस विशालकाय मूर्ति को गिजा का स्फिंक्स कहते हैं। यह एक सौ अट्ठानवे फीट लंबा और सत्तर फीट ऊंचा है। उसके पीछे पुरातत्व शास्त्रियों को बहुत मेहनत करनी पड़ी है। न जाने कितने समय तक रेत हटाने का काम चलता रहा और तब कहीं जाकर इस मूर्ति के सर को सुरक्षित निकाला जा सका। सच पूछो साहब तो स्फिंक्स हमारे पुराणों के अनुसार एक ऐसा विचित्र जंतु है जिसका धड़ तो शेर का होता है लेकिन सर मनुष्य का। आश्चर्यजनक। आओ कपिल, खाना तैयार है। वह रात सुरक्षित बीत गई। सारी रात कपिल और अहमद बारी बारी से पहरा देते रहे। जाकर सोइए साहब, अब मेरी बारी है। शुक्रिया अहमद। अगले पूरे दिन काम चलता रहा। दिन डूबा और रात फिर घिरने लगी। इन सबसे हमको तूतन रे होरा के काल के बारे में जितनी जानकारी मिलेगी उतनी पहले कभी नहीं मिली। अरे वाह, अब आप लोग आराम कीजिए। कपिल बाहर निकला। अगर कोई रूह हमला करना चाहेगी तो आज की रात ही करेगी, क्योंकि आज भी अमावस की रात है। मैं रूह का काम खुद ही आसान कर देता हूँ, कम से कम उसे मुझको ढूंढना तो नहीं पड़ेगा। तभी बादलों की गरज जैसी एक रहस्यमय आवाज गूंजी, तेरी मौत तुझको खींचकर यहाँ ले आई है प्राणी, मैं नील घाटी का पहरेदार हूँ। अरे, यह स्फिंक्स की मूर्ति कैसे बोल रही है? जो भी यहाँ मेरी आज्ञा के बगैर घुसेगा वह अपनी मौत को गले लगाएगा। जरा पास से देखूं कि मूर्ति कैसे बोलती है। कपिल स्फिंक्स की तरफ बढ़ा, लेकिन एक लपट ने उसका रास्ता रोक लिया। ओह! और चारों तरफ का वातावरण भयावह शक्लों से भर गया।
यह यह सब वास्तव में हो रहा है या मैं सपना देख रहा हूँ? तभी कैंप की तरफ से आवाज आई, कपिल बाबू, कपिल बाबू, जल्दी आइए, छोटे मित्रा साहब की तबीयत अचानक खराब हो गई है। यह तो अहमद की आवाज़ है। कपिल कैंप में पहुंचा। अह, शरद को क्या हुआ डॉक्टर मित्रा? पता नहीं, अचानक ही तड़पने लगा। मुझे यह फूड पॉइजनिंग का केस लग रहा है। एक इंजेक्शन में यह ठीक हो जाएगा। रुकिए मिस्टर मित्रा, दवाइयों के बारे में मैं भी थोड़ा बहुत जानता हूँ। इस समय यह इंजेक्शन शरद के लिए जहर साबित होगा। ओह, घबराहट में मैं गलत दवाई उठा बैठा, अभी गजब हो जाता। Thank you very much Kapil. घबराहट में या जानबूझकर? बाहर साहब, आपने वह साहब बाहर अभी देखा ना? वे भूत प्रेत वो तुमने भी देखे क्या? हाँ साहब, मैंने तो पहले ही आपसे बताया था। हाँ हाँ, लेकिन अब तो वहां पर कुछ भी नहीं है। रूहें ऐसी ही आती और ऐसे ही चली जाती हैं साहब। अहमद, मैं जरा भूत प्रेतों से मुलाकात करने जा रहा हूँ, तुम डॉक्टर वसंत मित्रा पर नजर रखना। डॉक्टर मित्रा साहब पर नजर? क्यों साहब, उन्होंने क्या किया है? कुछ खास नहीं, तुम सिर्फ यह देखना कि वह मेरे लौटने से पहले छोटे मित्रा साहब को कोई दवाई या इंजेक्शन ना दे। बहुत अच्छा साहब, आप मुझ पर भरोसा रखिए। तीन मौतें, एक दुर्घटना, दूसरी हार्ट फेल, तीसरी पागलपन में अट्ठारहवीं मंजिल से छलांग। डॉक्टर मित्रा आराम से यह तीनों हत्याएं कर सकता था। और फिर पिछली बार यहाँ पर आए ग्रुप के सिर्फ एक ही व्यक्ति पर रूह ने हमला नहीं किया है, और वह व्यक्ति है डॉक्टर वसंत मित्रा। यह अजीब सी गंध, अ, अ, दम घुट रहा है, म-, मैं बेहोश हो रहा हूँ। कपिल के बेहोश होते ही चार भयानक आकृतियों ने हवा में प्रकट होकर कपिल को घेर लिया। इधर अहमद कपिल का इंतजार कर रहा था। कपिल साहब ने कहा था कि जब तक वे आ न जाएं तब तक मैं यहाँ से हिलूं तक नहीं। और उधर कपिल बेहोशी के अंधकार में डूबा हुआ था। पता नहीं कितनी देर बाद कपिल को धीरे धीरे होश आना शुरू हुआ। उसने आंखें खोली और एक दिल दहला देने वाला नजारा उसके सामने था। ओह, कोई भूत मुझको पकड़े खड़ा है और कोई रूह मेरी तरफ तेजी से बढ़ रही है। शायद मिस्टर मित्रा की मौत भी इसी तरह हुई है। अंधेरे में कुछ पता ही नहीं चल रहा कि मेरी तरफ यह क्या आ रहा है। तेजी से बढ़ती हुई वह वस्तु अपने निशाने के पास पहुंची। यही मौका है। कपिल तेजी से झुका। इस भूत को अब तक पता नहीं है कि मैं होश में आ चुका हूं। इसको कहते हैं धोबी पाट दाओ मिस्टर भूत। और आह, अरे यह तो ट्रक की आवाज है। अंधेरे में ट्रक के अंदर बैठे लोगों को पता ही नहीं चला कि शिकारी खुद शिकार बन गया। फरदून को भी लेते चलो। नहीं, वह लाश का खून सूख जाने के बाद उसे किसी और जगह पर फेंक कर आएगा, ताकि सब यही समझे कि किसी रूह ने इसका खून चूस लिया है। हा हा।
हाँ, समझता था जैसे उसे कोई पहचानेगा नहीं। हाँ, अरे privatedetectivekapil को भला इस दुनिया में कौन नहीं पहचानता। लेकिन उधर शिकार सही सलामत था। तो ये चक्कर है, भूतों की आड़ में हत्यारे। अब मुझे समझ में आ रहा है कि यह काम किसका हो सकता है। सबसे अच्छी बात यह है कि हत्यारे यह समझते रहेंगे कि कपिल खत्म हो गया और मैं भी चाहता हूँ कि ये यही समझे। कपिल कैंप के पास पहुंचा और चुपचाप किसी का इंतजार करने लगा। उसको ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा। टेंट से एक रहस्यमय छाया बाहर निकली और स्फिंक्स की तरफ बढ़ने लगी। कपिल थोड़ी दूर से उस छाया का पीछा करने लगा, लेकिन कपिल उस छाया से अनभिज्ञ था जो उसके पीछे लगी थी। एक के पीछे एक तीन परछाइयां स्फिंक्स की तरफ बढ़ रही थी, लेकिन उधर किस्मत कुछ और ही नज़ारे दिखा रही थी। अरे, यह तो फरदून की लाश है, यानी वह कपिल ने हमको धोखा दे गया। उसको तो मैं देख लूंगा। वह जरूर हमारे अड्डे का पता लगा रहा होगा थोड़ी दूर पर। कपिल उस रहस्यमय परछाई का पीछा करते करते स्फिंक्स तक पहुंच गया था, परंतु आहा, वह रहा कपिल। वह बॉस के पीछे पीछे हमारे अड्डे की तरफ बढ़ रहा है। अभी इसको मजा चखाता हूँ। तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।